Yeah, let's go.
Hello guys, Traction Docks में आप सभी का स्वागत है। और दोस्तों आज के वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं Honda Activa 7G की। मैंने पास्ट में काफ़ी सारी वीडियोस बनाई है 160 सीसी वाले मॉडल की, 150 सीसी वाले मॉडल की और 125 सीसी वाले मॉडल की। तो आज फाइनली अपन बात करेंगे 110 सीसी वाले मॉडल की, क्योंकि आप में से काफ़ी लोग मुझसे कमेंट में पूछ रहे थे, भाई ये सारा तो ठीक है, जो हमें जो स्टैंडर्ड एडिशन लेना है 110 सीसी का, उसकी प्राइसिंग क्या होगी, किस तरह का डिज़ाइन आएगा, साथ साथ कब तक लॉन्च होगी, Mileage, Top Speed वगैरह क्या होगी। तो वो इस चीज़, वो उन चीज़ों को मैं इस वीडियो में क्लियर कर दूंगा। तो वीडियो को ऑफकोर्स लास्ट तक देखना, बाकी अच्छी लगती है तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब कर ही देना। हालांकि मैं वीडियोस में बोलता नहीं हूँ, आज पता नहीं मैंने क्यों बोल दिया, अच्छी लगे तो कर देना। एनीवेज अब गाइस बात कर लेते हैं, इस बार जो है Honda 7G का 110 वाला स्टैंडर्ड एडिशन होगा ना, उसमें भी काफ़ी अच्छे चेंजेस लाएगा। आपने आगे पीछे से डिज़ाइन देख लिया, हो सकता है टेल लाइट का डिज़ाइन इस तरह से ना हो जो इंडिया में मिलता है वैसा ही हो, और आगे की तरफ तो आपको अलॉय व्हील्स मिलेंगे, साथ साथ पीछे की तरफ भी अलॉय व्हील्स देखने को मिल ही जाएंगे। और डिस्क ब्रेक्स होंगे आगे, पीछे वही ड्रम ब्रेक्स होंगे, क्योंकि ये बजट की होने वाली है, 85,000 के आसपास इसकी प्राइसिंग होगी। इसकी वजह से गाइस जो है होंडा कॉस्ट कटिंग तो करेगा, वरना इतना कम Price ला नहीं सकता। टेलीस्कोपिक फोक सस्पेंशन है आगे, और पीछे सिंगल स्प्रिंग वाले सस्पेंशन है हाइड्रोलिक वाले। इसी के साथ साथ देख सकते हो ये एयर कूलिंग वाला वेंट है, यहाँ पे आप देख सकते हो। एग्जॉस्ट का डिज़ाइन हल्का सा चेंज हो जाएगा, और यहाँ पे मडगार्ड देख सकते हो, मडगार्ड तो देख सकते हो किस तरह से है, मतलब ये काफ़ी अच्छा लगता है मुझे देखने में। ऑल दो बाइक से काफ़ी अच्छा होता है, क्योंकि बारिश में आप कभी भी बाइक के पीछे जाना, मतलब कोई बाइक चल रही होगी उसके पीछे रहोगे तो 90% ऑफ the bike में जो सारा पानी है उड़ के पीछे की तरफ आता है, मगर एक्टिवा में ये काफ़ी अच्छी बात है, ऐसा कुछ नहीं होता। और देखते हैं किस तरह का डिज़ाइन अपनाता है होंडा इंडिया में। और Mileage की बात करें ना तो 110 सीसी वाला इंजन है इसमें, तो अराउंड इसकी Mileage 60 किलोमीटर पर लीटर के आसपास होगी। और Top Speed की बात करें तो वो भी 80 किलोमीटर पर आवर की इसकी जो Top Speed है वो होने वाली है। अब देखते हैं होंडा क्या क्लेम करता है, यूजुअली तो यही चीज़ बताता है वो। और इसी के साथ साथ प्राइसिंग की बात कर लेते हैं, मैंने आपको पहले ही बता दिया 85,000 के आसपास होने वाली है। अब गाइस मेन बात कर लेते हैं इसकी Launch Date की। उससे पहले कलर्स बताता हूँ, 6 Colour Variants में आएगी। ये वाइट देख सकते हो, एक ब्लैक आएगा, एक ब्लू आएगा, इसी के साथ साथ एक रेड कलर आएगा और एक गोल्डन कलर आता है और एक ग्रे भी आएगा। ये मैंने आपको बता दिया। व्हील साइज़ वगैरह हो सकता है थोड़ा सा बढ़ा दे होंडा, लेकिन जो वन सिक्सटी सी सी वाला वेरिएंट है ना, इससे मैंने पहले वीडियो बनाई थी, उसको देख लेना, उसमें थोड़े से बड़े ज़्यादा ही व्हील्स आएंगे क्योंकि स्पीड वगैरह ट्रैक्शन ज़्यादा है। फ्यूल फिलर कैप बाहर देखने को मिलेगा, अंडर सीट स्टोरेज देख सकते हो, यहाँ पे एलईडी मिलेगी, शायद इस वेरिएंट पे ना मिले, वन सिक्सटी सी सी और वन ट्वेंटी फाइव सी सी वाले में मिले। इसमें पूरा एनालॉग आपको डिजिटल इंस्ट्रूमेंट पैनल मिल जाएगा, मतलब डिजिटल तो नहीं है, इंस्ट्रूमेंट पैनल पूरा एनालॉग मिल जाएगा।
और अब बात कर लेते हैं इसकी लॉन्च की, तो इंडिया में लॉन्च होगा 2023 के एंड तक। अब गाइज़ ये रिसेंटली मॉडल वियतनाम में लॉन्च हुआ था, तो उसी की आप वीडियोस देख सकते हो। और आपको पता है होंडा जापानीज़ कंपनी है, तो पहले स्कूटर्स दूसरे देशों में लॉन्च होते हैं, तो वहाँ पे जो लोगों का रिएक्शन होता है उस हिसाब से इंडिया में लाती है होंडा, क्योंकि ये Price सेंसिटिव मार्केट है, यहाँ पे ज़्यादा एक्सपेरिमेंट करेगी। होंडा को पता है ज़्यादातर लोगों को पसंद नहीं आई तो उनकी सेल्स नहीं बढ़ेगी। यहाँ पे एक्स्ट्रा सामान रखने का हिस्सा आप रख सकते हो चाहे तो। और आज की वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो, तब तक अपना ध्यान रखना और बाय गाइस।